Kapil Sharma के खिलाफ विवेक अग्निहोत्री ने जो सनसनीखेज आरोप लगाए थे, अब उनकी सच्चाई खुद Anupam Kher ने सामने लाकर रख दी है। टाइम्स now को दिए एक इंटरव्यू में Anupam Kher ने यह खुलासा किया कि उन्हें Kapil Sharma शो में दो महीने पहले इसी फिल्म के प्रमोशन के लिए बुलाया गया था, लेकिन तब वो इसलिए नहीं गए थे क्योंकि कपिल का शो एक कॉमेडी शो है और वहां The Kashmir Files जैसी सेंसिटिव फिल्म का डिस्कशन करना ठीक नहीं था। अनुपम ने कहा कि मैंने कपिल की टीम को अपने ना आने की वजह नहीं बताई, बल्कि सीधा उनसे ये कह दिया कि मैं अभी आपके शो में नहीं आ सकता। Anupam Kher के इस खुलासे के बाद Kapil Sharma ने इसी क्लिप को ट्वीट करते हुए लिखा कि मेरे खिलाफ लगाए गए इन सभी आरोपों की सच्चाई बताने के लिए Anupam Kher पाजी आपका शुक्रिया, और उन सब दोस्तों का भी शुक्रिया जिन्होंने बिना सच जाने मुझे इतनी मोहब्बत दी। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। दरअसल कपिल और विवेक के बीच का विवाद इन दोनों की टीम की बेवकूफ़ी की वजह से हुआ। कपिल की टीम ने The Kashmir Files के प्रमोशन के लिए सीधा Anupam Kher के मैनेजर से कांटेक्ट किया। टीम को लगा कि विवेक अग्निहोत्री और इस फिल्म के दूसरे एक्टर्स को कौन जानता है, उनके शो में आने से दर्शकों को क्यों मजा आएगा। कपिल के शो में हमेशा बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज को ही बुलाया जाता है, इसी वजह से शो की टीआरपी बढ़ती है और इसीलिए कपिल की टीम ने विवेक अग्निहोत्री को अपने शो का न्योता देना जरूरी नहीं समझा। इसी इंटरव्यू में विवेक अग्निहोत्री ने कहा कि वो इस बात को समझते हैं कि बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज के आने से शो चलते हैं, लेकिन जब मुद्दा कश्मीर का हो, पाँच लाख लोगों के नरसंहार का हो, तो उसे प्रमोट करने के लिए किसी बड़े सेलिब्रिटी की ज़रूरत नहीं होती। विवेक ने कहा कि यही Bollywood कश्मीर पर बड़ी-बड़ी बातें तो करता है, लेकिन इस फिल्म का प्रमोशन करना ज़रूरी नहीं समझता। हालांकि इस दौरान विवेक अग्निहोत्री ने यह भी कहा कि वो Kapil Sharma के बहुत बड़े फैन हैं। अगर कपिल की टीम ने वक्त रहते The Kashmir Files की गहराई को समझ लिया होता तो आज शायद जरा सी बात का बतंगड़ नहीं बनता। कपिल की टीम की बेवकूफ़ी की वजह से लोगों ने कपिल को ही दुश्मन समझ लिया। फिलहाल इस पूरे खुलासे पर आपकी क्या राय हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।